दोस्तों, आज मैं आपको लेके आया हूँ प्रधानमंत्री आवास, जो कि शारदा नगर विस्तार एरिया lucknow में बने हुए हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं एंट्री गेट दिया हुआ है और यहाँ पर गार्ड की व्यवस्था भी है। ये रोड काफ़ी अच्छी बनाई गई है, साथ में फुटपाथ भी दिया गया है, उसके साथ में प्लांटेशन का काम भी अच्छा हुआ है। और देखते हैं फ्लैटों की क्या स्थिति है। यहाँ पे कब्जा मिलना शुरू ही हो चुका है, जिसका पेमेंट पूरा हो चुका है उसको रजिस्ट्री हो रही है, उससे कब्जा मिलना शुरू हो गया है। तो अगर आपका भी फ्लैट इसमें कराया हुआ तो जाकर आप अपना रजिस्ट्री करा सकते हैं और कब्जा ले सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है यहाँ पे फ्लैट का, जो कलर कॉम्बिनेशन है वो भी काफ़ी नाइस लुक है। और ये चौराहा पड़ेगा यहाँ पे इसके अंदर, और अंदर से देखिए हम लोग चलते ही पूरा दिखाते हैं अंदर तक कहाँ तक की कैसे बने हुए हैं। सब पे ब्लॉक नंबर भी पड़ चुका है फ्लैटों में। और आगे चल के देखिए यहाँ पर प्लांटेशन का काम भी किया गया हुआ है और पार्कों का भी सौंदर्यीकरण किया गया है। तो इस वीडियो में पूरी जानकारी शारदा नगर की मिलेगी कि यहाँ पर किस तरीके लोग रह रहे हैं, कैसे अलॉटमेंट हुआ और कब हुआ और क्या क्या सुविधाएं यहाँ पर चालू हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इन आवासों के फॉर्म 2020 में एलडीए ने निकाले थे और यहाँ पर अब लोगों को कब्जा भी मिल चुका है, पेमेंट भी सबका जा चुका है। यहाँ पर काफ़ी लोग यहाँ रहना शुरू कर दिए हैं, देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर सारी सुविधाएं चालू है। और खासियत बात यहाँ पर की है कि यहाँ पर रोड, फुटपाथ, नाली वगैरह काफ़ी अच्छे तरीके से बनाया गया है। काफ़ी अच्छा स्पेस यहाँ पर दिया है एलडीए ने। रोड काफ़ी चौड़ी है यहाँ पर, फुटपाथ भी काफ़ी चौड़ा है, साथ में प्लांटेशन काम भी इन्होंने अच्छा किया है। देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चौड़ी यहाँ पर रोड है और फुटपाथ भी काफ़ी अच्छा दिया है। यहाँ पर एलडीए ने हर ब्लॉक के सामने एक पार्क दिया है। पार्क में सेटिंग के लिए सेट लगी हुई है, साथ में झूले लगे हैं बच्चों के लिए, प्लांटेशन काम भी इन्होंने किया हुआ है। और इन फ्लैटों की कीमत जो साढ़े चार लाख रुपए थी उस टाइम। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी लोग रह रहे हैं। हर ब्लॉक के सामने आपको पार्क मिलेगी, प्लांटेशन मिलेगा, देख सकते हैं यहाँ पर। और इसका जो कलर है काफ़ी यूनिक कलर है, पिंक कलर, पिंक में वाइट लगाकर काफ़ी अच्छा इसका निखार आ रहा है। साथ में यहाँ देखिए नाली वगैरह जो बनी है, फुटपाथ बनी है, उसमें भी डिजाइन दिया हुआ उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से। दोस्तों यहाँ की रोड जो है आरसीसी रोड है और काफ़ी मजबूत बनाई गई है। देख सकते हैं यहाँ पर खंभे लगे हुए हैं, लाइट चालू है और काफ़ी ज़्यादा स्पेस देखिए, काफ़ी पूरा खुला एरिया है, पूरी एयर वगैरह आपके घर में फ्लैटों में आएगी यहाँ पर। दोस्तों बात करते हैं प्लांटेशन की, तो प्लांटेशन के लिए काफ़ी अच्छा स्पेस दिया इन्होंने और साथ में मार्बल से कवर किया गया है, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छा इसका लुक निकल के सामने आ रहा है। तो चलकर देखते हैं अंदर से कि अंदर फ्लैट कैसे दिखते हैं। दोस्तों तो आइए चलते हैं। ये देखिए ब्लॉक नंबर तेरह इसमें है, इसी में चलकर देखते हैं हम और आप कैसे अंदर का नज़ारा है। तो ये देखिए जीने के नीचे इन्होंने ही कनेक्शन के लिए दिया है, लाइट के लिए। और ये अंदर चलते हैं, ये देखिए नंबर पड़ा हुआ है तेरह बटे सात, इसी के अंदर चलते हैं, देखते हैं। ये देखिए पहला ये हॉल मिल रहा है आपको, पूरा वेल फिनिश करके आपको देंगे। ये पुट्टी वगैरह पेंट वगैरह करके ये टाइल्स लगी हुई है। और ये देखिए किचन दे दिया इन्होंने इसी रूम में आगे जाके। और ये देखिए एक रूम दिया है बेडरूम, ये सोने के लिए आपको, इसमें इन्होंने स्पेस दिया है स्टोरेज के लिए।
और इसमें देखिए आपको स्विच बोर्ड, टाइल्स लगा के पूरा और ये विंडो देंगे खिड़की। और ये खिड़की जो है स्लाइडिंग वाली है, स्लाइड कर सकते हैं आप, ग्लास विद ग्लास वाला। तो मैंने स्लाइड करके आपको दिखाई देखिए। अब चलते हैं बाहर देखते हैं। बाहर देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक बाथरूम दिया है उन्होंने आपको। ये सेम वैसे ही बना है जैसे कि आवास विहार योजना में था, मगर उन्होंने आवास विकास में बनाया था, ये एलडीए ने बनाया हुआ है। तो यहाँ देखिए बाथरूम आपने देखा, टाइल्स लगा हुआ है। अब हम चलते हैं बाहर देखते हैं बालकनी में कि बालकनी का क्या नज़ारा है। बालकनी में फ्लोर में टाइल्स लगा हुआ है और ये लैट्रिन दिया उन्होंने। लैट्रिन का गेट खोलते हैं, देखिए पूरा फ्लैश दिया हुआ है और टाइल्स में लगाया हुआ है। और यहाँ पे आपको ये सिंक भी देंगे आपको बालकनी में, ताकि आप जब वॉशरूम में जाएं तो उसके बाद आप हैंड वॉश कर सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें। अगर कोई सुझाव हो तो आप ज़रूर कमेंट करें, मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगा।